टीम इंडिया के सक्सी सफल कप्तानों में से एक महंदर सिंग धोनी गुरु आरसाज जुलाई को अपना 41 वा जनम दिन बनाएंगे आपको बता दें कि इसवक महंदर सिंग धोनी लंदन में है और वह लंदन में अपना जनम दिन बनाएंगे लेकिन भारत में भी महंदर सिंग धोनी के जनम दिन की पूरी तयारी कर ली गई है बता दें कि विजवाड़ा में पुर्व कप्तान महंदर सिंग धोनी का 41 फिट का कटाउट बनाया गया है और इसकी तश्वीरें भी शोचन मीडिया पर वायरल हो रही है कटाउट में महंदर सिंग धोनी हेलिकॉप्टर शोट लगाते वे नजर आ रही है इसके लावा आपको बता दें कि साल 2018 में केरल में महंदर सिंग धोनी का 35 फिट का और साती चेननई में 30 फिट का कटाउट भी लगाया गया था अब उसकी तस्वीरे भी शोचन मीडिया पर वायरल हो रही है आपको बता दें कि महंदर सिंग धोनी ने हाल ही में अपनी बारवी शादी की साल गिरह में बनाए थी 4 जुलाइस 2010 को महंदर सिंग धोनी की शादी शाक्षी धोनी के साथ हुई थी क्रिकेट के बात करें तो महंदर सिंग धोनी ने साल 2020 में अंतराष्टी क्रिकेट से सन्यास लिया इसके बाद वह IPL में खेलते हुए नजर आते हैं आखरी मैच के बात करें तो महंदर सिंग धोनी ने 20 मई 2022 को चेनने सूपर किंग्स की कपतानी करते हुए IPL का अपना आखरी मैच खेला था जिसमें टीम को पांच विकेट से हार का सामना करना पड़ा था पीली जर्सी में मेहंदर सिंग धूनी काफी कमाल कर चुके हैं बात करेंगर IPL की तो मेहंदर सिंग धूनी आईपिल में चेनेई सुपर किंग्स को चार बार ट्रॉफि जिता चुके हैं साल 2023 में भी मेहंदर सिंग धूनी चेनेई की तरफ से खेलतों में नजर आएंगे या खुद 2022 में आखरी मैच के दुरान मेहंदर सिंग धूनी ने काया था बरहाल मेहंदर सिंग धूनी के भारत के रिकॉर्ड को देगे तो ICC की तीन ट्रॉफि जीतने वाले मेहंदर सिंग धूनी एकलोते कप्तान है साथ थी मेहंदर सिंग धूनी के कफ्तानी में टस्ट में भी भारते टीम नमबर एक पर पहुची थी आपको बता दें साल 2007 में मेहंदर सिंग धूनी ने T20 वर्लकप, 2011 में वंडे वर्लकप और 2013 में चैंपियन्स ट्रोफी टीम इंडिया को जिताई थी इसके अलावा 2019 वर्लकप सेमी फाइनल में मेहंदर सिंग धूनी आखरी बार ब्ल्यू जर्सी में दिखाई दिये थे मेहंदर सिंग धूनी को जनम दिन की बेहल्शिव काम नय आप क्या कुछ कहना चाहते हैं कमन करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेर करें और वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें नमस्कार